Good morning everyone. Class two, आज हम लोग लेसन सिक्स पढ़ेंगे, है ना? और लेसन सिक्स में एक कविता दी गई है और कविता का शीर्षक है छाता। छाता, आप सभी लोग छाता देखे हैं, इसका इस्तेमाल किए हैं, है ना? तो छाता का इस्तेमाल हम कब करते हैं? छाता का इस्तेमाल हम बरसात के मौसम में ज़्यादा करते हैं, है ना? क्यों करते हैं? पानी से बचने के लिए, भीगने से बचने के लिए, है ना? तो यहाँ पर इस कविता में एक बच्चे को छाता की आवश्यकता है, है ना? और क्यों आवश्यकता है उसी को इस कविता में बतलाया गया है। और बच्चा अपनी माँ से छाता मांग रहा है कि मुझे छाता खरीद दो, मुझे छाता चाहिए। तो चलिए हम लोग कविता पढ़ते हैं। वर्षा का मौसम है आता, अम्मा मुझे मंगा दो छाता। विद्यालय आना जाना है, साग सब्जियाँ भी लाना है। मित्रों के संग कभी घूमना, बाबा जी को टहलाना है। ऑटोमेटिक वाला भाता, अम्मा मुझे मंगा दो छाता। यानी बच्चे अपनी माँ को, बच्चा अपनी माँ को कह रहा है कि मुझे छाता मंगा दो, क्योंकि मुझे विद्यालय आना जाना है, सब्ज़ियाँ खरीदना है, मित्रों से भी कभी कभी घूमना है और बाबा जी यानी दादाजी को टहलाने भी ले जाना है, इसलिए मुझे छाता चाहिए और बरसात का मौसम आ गया है। यदि छाता नहीं रहेगा तो मैं इन सब कामों को कैसे करूँगा, है ना? मैं भीग जाऊँगा। और उसे कैसा छाता चाहिए? यहाँ पर क्या बोलता है? ऑटोमेटिक छाता, यानी कि अपने आप खुलने वाला छाता। हम लोग इसका प्रयोग कर चुके हैं ना, बटन दबाते हैं और छाता खुल जाता है। तो वैसा ही छाता इस बच्चे को भी चाहिए। आगे देखेंगे, सोनू मोनू मिंकू भी तो छाता लेकर ही जाते हैं। ड्रेस भीग जाती जब मेरी, तब वे मुझको ललचाते हैं। यानी कि सोनू मोनू मिंकू छाता लेकर स्कूल जाते हैं, लेकिन जब मैं छा, मेरे पास छाता नहीं है, मैं भीग जाता हूँ, मेरा ड्रेस भीग जाता है, तो वे मुझे ललचाते हैं, चिढ़ाते हैं, है ना? बिन छाता कैसे बच पाता, अम्मा मुझे मंगा दो छाता।
वर्षा में पानी से बचना, गर्मी में सूरज से बचना, दोनों मौसम में हितकारी, पानी और धूप से बचना। छाते का मौसम से नाता, अम्मा मुझे मंगा दो छाता। यानी कि बिना छाता के मैं कैसे बच पाऊँगा, बच्चा कहता है। और वर्षा में पानी से बचना चाहिए, है ना? और सूरज में, सूरज यानी कि गर्मी के दिनों में सूरज से बचना चाहिए, है ना? धूप से बचना चाहिए। और दोनों मौसम में बचना हितकारी है, यानी लाभकारी है है ना? धूप के कारण क्या हो जाता है? हमें लू लग जाती है, हमारा शरीर सांवला हो जाता है, काला हो जाता है है ना? और पानी से हम भीग कर क्या हो जाता है, हमें सर्दी बुखार हो जाता है। तो दोनों मौसम में हमको बच, दोनों मौसम में हम लोगों को बचना चाहिए और ये हमारे लिए लाभकारी है। इसलिए बच्चा अपनी माँ से कहता है कि मुझे छाता मंगा दो। तो इस कविता को आप पढ़ेंगे और याद करेंगे, है ना? कविता को पढ़ेंगे। तो हम एक बार फिर से मेरे पीछे पीछे पढ़ेंगे कविता। चलिए। वर्षा का मौसम है आता, अम्मा मुझे मंगा दो छाता। विद्यालय आना जाना है, साग सब्जियाँ भी लाना है। मित्रों के संग कभी घूमना, बाबा जी को टहलाना है। ऑटोमेटिक वाला भाता, अम्मा मुझे मंगा दो छाता। सोनू मोनू मिंकू भी तो छाता लेकर ही जाते हैं। ड्रेस भीग जाती जब मेरी, तब वे मुझको ललचाते हैं। बिन छाता कैसे बच पाता, अम्मा मुझे मंगा दो छाता। वर्षा में पानी से बचना, गर्मी में सूरज से बचना, दोनों मौसम में हितकारी, पानी और धूप से बचना। छाते का मौसम से नाता, अम्मा मुझे मंगा दो छाता। तो इस तरह से हम देखते हैं कि छाता हमारे लिए बहुत ही जरूरी है, है ना? पानी से बचने के लिए और धूप से बचने के लिए। नहीं तो हम क्या हो जाएँगे, बीमार हो जाएँगे, सर्दी खांसी हो जाएगा, गर्मी में लू लग जाएगा, है ना? तो छाता एक बहुत ही जरूरी चीज है। तो आपका होमवर्क है शीर्षक छाता लिखने के बाद शब्दार्थ लिखना, है ना? यानी शब्दों के अर्थ लिखना।
उसके बाद मौखिक प्रश्न का उत्तर लिखना, जैसे बच्चा क्या मांग रहा है तो क्या की जगह पर आएगा छाता, है ना, बच्चा छाता मांग रहा है। उसी प्रकार से ख नंबर, बारिश में बच्चे की ड्रेस भीग जाने का क्या कारण है? आपका उत्तर होगा, बारिश में बच्चे की ड्रेस भीग जाने का यह कारण है कि बच्चे के पास छाता नहीं है। ग, हम छाते का प्रयोग किस किस मौसम में करते हैं? हम छाते का प्रयोग गर्मी और बरसात के मौसम में करते हैं। लिखित प्रश्न। लिखित प्रश्न का पहला है, सही उत्तर पर टिक चिन्ह लगाइए, यानी कि आपको सवाल पढ़ना है, यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, आपको सही उत्तर पर टिक चिन्ह लगाना है। तो इस तरह से इसे आप अपने से करेंगे, है ना, ठीक। उसी प्रकार लिखित प्रश्न का दूसरा है, कविता की पंक्तियां पूरी कीजिए। ये भी आप अपने से करेंगे, कविता पढ़ेंगे और यहाँ पर सही शब्द खोज कर भरेंगे। तीसरा है उत्तर लिखिए, यानी कि आपको सवाल का जवाब लिखना है, प्रश्न का उत्तर लिखना है। बच्चे को किस तरह का छाता अच्छा लगता है? बच्चे को अपने आप खुलने वाला छाता अच्छा लगता है। अपने आप खुलने की जगह पर आप ऑटोमेटिक भी लिख सकते हैं, लेकिन मैंने आपको सहज शब्दों का प्रयोग करने करना सिखाया है यहाँ पर, इसलिए मैंने अपने आप खुलने वाला छाता लिखा है। आप ऑटोमेटिक छाता भी लिख सकते हैं। ख है, बारिश से बचने के लिए हम क्या प्रयोग करते हैं? बारिश से बचने के लिए हम छाता और बरसाती, बरसाती यानी कि रेन कोट का प्रयोग करते हैं। ग नंबर, हम गर्मी में छाता क्यों इस्तेमाल करते हैं? हम गर्मी में छाता धूप से बचने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो सभी प्रश्नों के उत्तर आप अपने हिंदी कॉपी में लिखकर पूरा करेंगे और प्रश्नों के उत्तर याद करेंगे।